रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin ने पश्चिमी देशों को निशाना बनाते हुए भारत और प्रधानमंत्री मोदी की जमकर तारीफ की। पुतिन ने एक कार्यक्रम में कहा कि पश्चिमी देश भारत को अपनी ओर खींचने की कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन भारत की सरकार स्वतंत्र तरीके से काम कर रही है। भारत सरकार अपने देश के लोगों के हितों पर ध्यान दे रही है। Vladimir Putin ने ये बातें रूस के think tank Valdai international discussion club के सालाना कार्यक्रम में कही। पुतिन ने कहा, वे उन लोगों को दुश्मन के तौर पर चित्रित करने की कोशिश करते हैं जो इन पश्चिमी अमीर समूहों के पीछे आंख मूंद के चलने को तैयार नहीं हैं। उन्होंने ये तरीका चीन सहित कई देशों के साथ अपनाया है। कुछ स्थितियों में उन्होंने ये भारत के साथ भी करने की कोशिश की है। फिलहाल वो भारत को अपनी ओर खींचने की कोशिश कर रहे हैं, जैसा कि हम साफ देख सकते हैं। राष्ट्रपति पुतिन ने इस दौरान भारत सरकार की तारीफों के पुल भी बांधे। उन्होंने पश्चिमी देशों की भारत के करीब जाने की कोशिशों को बेतुका बताते हुए कहा, पश्चिमी देश जो तरीके एशिया में इस्तेमाल कर रहे हैं हमें वो पता है। मैं ये कहना चाहूँगा कि भारत का नेतृत्व स्वतंत्र और अपने राष्ट्र हितों को लेकर दृढ़ है। मेरा मानना है कि इसीलिए इस तरह की कोशिशें बेकार हैं, फिर भी वो इसे जारी रखेंगे। बल्कि जो कोई देश स्वावलंबी है और अपने हितों के बारे में सोचता है, उसे पश्चिमी अमीर समूह अपनी राह में रोड़े के तौर पर देखने लगता है, जिसे हटाना उनके लिए ज़रूरी हो जाता है। रूसी राष्ट्रपति ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता के लिए भी खुलकर अपना समर्थन जताया। पुतिन ने कहा कि भारत को UNSC में स्थायी सदस्यता मिलनी चाहिए। भारत को ताकतवर देश बताते हुए पुतिन ने कहा कि ये प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में दिनों दिन मजबूत होता जा रहा है। उन्होंने कहा, डेढ़ अरब की आबादी, सात फीसदी से अधिक आर्थिक विकास, भारत एक ताकतवर देश है। यह प्रधानमंत्री मोदी की अगुवाई में और मजबूत होता जा रहा है। इससे एक दिन पहले ही पुतिन ने प्रधानमंत्री मोदी को समझदार शख्स बताया था। पुतिन ने कहा था, हमारा PM Modi के साथ अच्छा रिश्ता है, वो एक समझदार इंसान है। भारत उनके नेतृत्व में तरक्की कर रहा है और ये दोनों ही देशों के हित में है। पिछले महीने भी पुतिन ने PM Modi की ये कहते हुए प्रशंसा की थी कि वो Make in India को बढ़ावा देकर अच्छा कर रहे हैं। भारत काफी समय से UNSC में अपनी स्थायी सदस्यता के लिए जोर लगाता आ रहा है। अमेरिका, रूस कई बार भारत को स्थायी सदस्यता दिए जाने का समर्थन कर भी चुके हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अभी सिर्फ पांच देश ही स्थायी सदस्य हैं। इनमें अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस और चीन शामिल हैं। इसके अलावा UNSC में 10 अस्थायी सदस्य भी होते हैं। पिछले महीने भारत में हुए जी ट्वेंटी देशों के शिखर सम्मेलन में Vladimir Putin नहीं आए थे। उनकी जगह रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव भारत आए थे। लेकिन अब पुतिन ने भारत की अगुवाई में हुई इस बैठक की प्रशंसा की है। राष्ट्रपति पुतिन ने प्रधानमंत्री Narendra Modi की सराहना की। पुतिन ने कहा कि मोदी जी ट्वेंटी समूह के सदस्यों के विविध हितों को संतुलित करते हुए सम्मेलन में लिए गए निर्णयों के गैर राजनीतिकरण करने में सफल रहे हैं। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री जी ट्वेंटी में लिए गए फैसलों को लेकर होने वाली राजनीति को रोकने में कामयाब रहे और यही सही रवैया है। जी ट्वेंटी का राजनीतिकरण इसके विनाश का तरीका है, लेकिन भारतीय लीडरशिप इसे टालने में सफल रही, जो कि निश्चित तौर पर एक बड़ी सफलता है।
इसी साल जून महीने में पुतिन ने PM Modi को लेकर कहा था, Narendra Modi रूस के गहरे दोस्त हैं। PM Modi ने कुछ साल पहले Make in India योजना को लागू किया था। इस योजना का भारत की अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक असर पड़ा। अगर हम भी Make in India का अनुकरण करें तो इसमें कोई हानि नहीं है। भले ही ये हमारी योजना नहीं है, लेकिन हमारे दोस्त की है। पुतिन ने यह भी कहा कि भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों की भूमिका अंतर्राष्ट्रीय मंच पर बढ़नी चाहिए और उनके विचारों का सम्मान होना चाहिए। पुतिन ने इस बात पर भी जोर दिया कि चीन के साथ रूस का सहयोग किसी के खिलाफ नहीं है, बल्कि ये दोनों देशों के लिए है। इस दौरान पश्चिमी देशों पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए पुतिन ने कहा कि पश्चिम देशों की समृद्धि पूरी धरती को लूटकर और अंतहीन विस्तार से हासिल की गई है। पुतिन ने यह भी कहा कि बदलते वैश्विक व्यवस्था में रूस बड़ा योगदान देने को तैयार है, लेकिन कोई भी रूस की बात सुनने को तैयार नहीं, क्योंकि पश्चिमी देश बहुत अहंकारी हैं। यूक्रेन में जारी युद्ध पर पुतिन ने कहा कि यह लड़ाई Moscow ने शुरू नहीं की, बल्कि इसके उलट रूस इस युद्ध पर विराम लगाना चाहता है। उन्होंने कहा कि पिछले दस सालों में डोनबास और क्राइमिया में बम दागकर रूस ने नहीं बल्कि यूक्रेन ने लोगों को डराया है। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पिछले महीने ही न्यूयॉर्क में रूस से संबंधों के सवाल पर कहा था कि दोनों देशों के संबंध स्थिर हैं और भरोसे की कोई कमी नहीं है। जयशंकर भारत और रूस की दोस्ती को अटूट बता चुके हैं। एस जयशंकर ने कहा था, तमाम चुनौतियों के बावजूद रूस के साथ हमारा संबंध अडिग है। रूस से संबंधों की अहमियत को लेकर हमारा वर्षों का मूल्यांकन है। रूस से भारत की दोस्ती को केवल रक्षा निर्भरता के आईने में देखना एक गलती है। हमारे संबंध इससे कहीं आगे के हैं। रूस के साथ संबंधों को लेकर हमारा अपना जियोपॉलिटिकल तर्क है। दोनों देशों के बीच आर्थिक सहयोग भी बढ़ रहा है।